नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए Class 6 की NCERT History के क्वेश्चंस को लेकर के आया हूं और आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर 11 के क्वेश्चंस को। इस चैप्टर का नाम है नये साम्राज्य और राज्य। आप लोगों ने इसकी समरी को पढ़ा होगा और समरी के पढ़ने, समरी पढ़ने के बाद में आपको ऐसा लगता होगा कि हाँ, मैंने इस चैप्टर को पूरा समझ लिया है और इस चैप्टर से अगर कोई भी प्रश्न आएगा तो मैं उसका उत्तर दे सकता हूं। अगर ऐसा है तो आप लोग आज हमारे इस चैप्टर में जो भी हम प्रश्न लेकर के आए हैं, पूरे चैप्टर से मुख्यतः चुनिंदा प्रश्नों को हम छांट करके लेके आए हैं और इन सभी प्रश्नों को व्याख्या के साथ में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं इन सभी प्रश्नों के उत्तर दे सकता हूं तो मेरे आंसर देने से पहले आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना। ओके, इससे पहले हमने चैप्टर 1 से लेकर के 10 तक के क्वेश्चंस को ला चुके हैं, क्योंकि UPSC की परीक्षा बिल्कुल पास में हमारे नजदीक में है, जो प्रीलिम परीक्षा है। और NCERT का जो मुख्य उद्देश्य होता है NCERT पढ़ने का, ठीक है, NCERT के जो क्वेश्चन आते हैं NCERT से, ये सभी हमारे UPSC की प्रीलिम परीक्षा में ही महत्वपूर्ण होते हैं। मेंस में इसका कोई ज्यादा अर्थ नहीं निकलता है, ठीक है। तो जिन लोगों ने इन Videos को नहीं देखा है वो लोग देखें, और जिन लोगों को NCERT के नोट्स चाहिए हैं वो हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके NCERT के नोट्स को ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको वीडियो के एंड में दिया जाएगा, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के मैसेज नंबर को ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस चैप्टर से हमको मिलता है प्राचीन भारत का इतिहास, और Class 6 की NCERT History जो है इसमें पूरे में हमको प्राचीन भारत का इतिहास ही मिलता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आप सभी लोगों के समक्ष है, इसका आंसर देने की आवश्यकता नहीं क्योंकि इसका आंसर तो आप सभी लोगों के समक्ष रखा हुआ है। हरिसेन निम्नलिखित में से किसका दरबारी कवि था? Option A Chandragupta Maurya, option B Samudragupta, option C Ashoka, option D Srigupta. तो हरिसेन जो था ये समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था, ठीक है। तो चलिए अब इसके विषय में और अधिक जानकारियां प्राप्त करते हैं अगले प्रश्न के माध्यम से। तो अगला प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है, इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख लगभग कितने वर्ष पूर्व लिखा गया था? ऑप्शन ए 2000 वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी 2200 वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी 1800 वर्ष पूर्व, ऑप्शन डी 1700 वर्ष पूर्व। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि जो अशोक का स्तंभ, स्तंभ अभिलेख है ये आज से लगभग कितने वर्ष पूर्व लिखा गया था। इसका कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही होगा? चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ये आज से 1700 वर्ष पूर्व लिखा गया था। इसकी पूर्ण रूप से व्याख्या यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर आपको 2-3 पॉइंट मिलेंगे, ठीक है। जो इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख है इसको आज से लगभग 1700 वर्ष पूर्व लिखा गया था। यह समुद्रगुप्त के शासन के बारे में हमको जानकारी देता है और इस पर समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन ने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया है। इसे ही प्रयाग प्रशस्ति या फिर समुद्रगुप्त की प्रशस्ति कहा जाता है। अब अगर ऐसा प्रश्न आता है कि प्रयाग प्रशस्ति या फिर समुद्रगुप्त की प्रशस्ति किसे कहा जाता है, तो जो इलो-, इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख है इसको ये कहा जाता है। आप लोग ये आंसर दे सकते हैं। अब इसके बाद में प्रशस्ति का अर्थ होता है प्रशंसा, ठीक है। अब इनकी, इसकी विजयों इसमें जो तो जो ये प्रशस्ति है इसमें समुद्रगुप्त की विजयों का वर्णन किया गया है। इसमें उसे ईश्वर के बराबर बताया गया है। किसे? समुद्रगुप्त को। इसमें समुद्रगुप्त की योद्धा और उत्कृष्ट कवि के रूप में प्रशंसा की गई है। समुद्रगुप्त एक संगीत प्रेमी राजा था, वह वीणा भी बजाता था। इसके उसमें इस गुण को भी दर्शाया गया, अर्थात जो भी समुद्रगुप्त के गुण हैं सभी गुणों को इस प्रशस्ति में दर्शाया गया है। यह भी दर्शाया गया है कि जो समुद्रगुप्त थे वो वीणा भी बजाते थे और वे संगीत प्रेमी भी थे, ठीक है। और क्या था कि उसके इस गुण को सिक्कों पर भी दिखाया गया था, दिखाया गया था। तो उसमें जो सिक्के हैं, सिक्कों पर भी समुद्रगुप्त की इन, इन सभी जो तो कलाओं को दिखाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर आप सभी लोगों को जरूर देना है। जिन लोगों को आता है वो लोग तो दीजिएगा, अब जिन लोगों को नहीं आता है वो लोग क्या देंगे, तो वो लोग इन प्रश्नों को याद करते चलें। क्वेश्चन नंबर तीन दिया जा रहा है, हरिसेन द्वारा वर्णित विभिन्न प्रकार के राजाओं और उनके प्रति समुद्रगुप्त की नीतियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है। अर्थात यहाँ पर चार कथन दिए जा रहे हैं और आपको ये बताना है इन चारों कथनों में से कौन सा कथन गलत है या फिर कोई भी कथन गलत नहीं है, ठीक है। तो पहला कथन दिया जा रहा है कि समुद्रगुप्त ने आर्यावर्त के सभी नौ शासकों को हराकर उनके राज्य को अपने साम्राज्य में मिला लिया था। पहला कथन ये है। दूसरा कथन है, दक्षिणापथ के बारह राजाओं ने हारने के बाद समुद्रगुप्त के सामने समर्पण किया, समुद्रगुप्त ने उन्हें फिर से शासन करने की अनुमति दे दी। और इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है, समुद्रगुप्त के राजा समुद्रगुप्त के राज्य के पड़ोसी देश, पड़ोसी देश अर्थात आंतरिक घेरा। मान लीजिए कि एक मिनट इसको आप लोग आपको अच्छे समझा दें कि इस बीच में है समुद्रगुप्त का राज। अब इसके आसपास वाले जो भी राजा थे, जो भी पड़ोसी देश थे, जो इसको कहा जाता है आंतरिक घेरा, ठीक है। तो जो आंतरिक घेरा है वहां पर समुद्रगुप्त को कर देते थे, अर्थात जो पड़ोसी देश हैं वो समुद्रगुप्त को कर देते थे और अपने उनकी आज्ञा मानते थे, अर्थात जो भी समुद्रगुप्त कहते थे वो वो वे करते थे, ठीक है। इसके बाद में चौथा कथन दिया जा रहा है कि हमारी हमारी ने बाहरी बाहरी राज्यों ने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार की और अपनी पुत्रियों का विवाह उससे किया। यहाँ पर चार कथन दिए जा रहे हैं और आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा कथन गलत है या फिर कोई भी कथन गलत नहीं है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसमें से जो ऑप्शन पहला कथन दिया जा रहा है, दूसरा और चौथा, ये तीन कथन सत्य हैं और जो इसमें तीसरा कथन दिया जा रहा है ये वाला कथन गलत है, ये वाला, ठीक है। क्या है कि इसमें ये इनको कर नहीं देते थे, यहाँ पर कर शब्द की जो तो बात की गई, कर नहीं देते थे, ठीक है। तो इसमें यहाँ क्या कहते थे, क्योंकि जो समुद्रगुप्त के राज्य थे, ठीक है, समुद्रगुप्त के राज्य के पड़ोसी देश जैसे कि असम है और तटीय बंगाल है, नेपाल है, उत्तर पश्चिम है, यहाँ के उत्तर पश्चिम के कई गढ़ या फिर संघ आते थे, जो उनके पड़ोसी देश थे उनमें कई गढ़ और संघ आते थे। ये आंतरिक राज्यों के घेरे के रूप में समुद्रगुप्त के राज्य से लगे हुए थे। ये समुद्रगुप्त के लिए उपहार लाते थे, न कि कर देते थे, ठीक है। अब उनकी आज्ञा भी मानते थे तथा दरबार में उपस्थित हुआ करते थे। बाहरी इलाके संभवतः कुषाणों तथा शक वंश के जो बाहरी जो बाहरी इलाके थे, ठीक है, वो किसके थे? कुषाण या फिर शक वंश के थे, ठीक है। और इसके बाद में इनमें श्रीलंका श्रीलंका के शासक भी थे। इन्होंने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार की और अपनी पुत्रियों का विवाह उससे किया था। अर्थात जो बाहरी शासक थे, ठीक है, जिन जहां पर जो कि यहाँ पर ये बात की गई है चौथा वाला कथन कि बाहरी राज्यों ने समुद्रगुप्त की अधीनता को स्वीकार किया और अपनी पुत्रियों का विवाह उनसे किया था। उसका यहाँ पर एक उदाहरण भी दिया जा रहा है। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर दिया जा रहा है श्रीलंका का, ठीक है। श्रीलंका जो यहाँ पर श्रीलंका के एक शासक थे, उन्होंने अपनी समुद्र की अधीनता को स्वीकार किया था और अपनी पुत्रियों का विवाह इनसे किया था। पहले के राजा कैसे तैयार समझिएगा कि कितने विवाह करते थे, जिसको अपना अधीन बना लिया उसकी पुत्रियों का विवाह कर लिया खुद से, मतलब कितनी यार। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार दिया जा रहा है, निम्नलिखित में से किसने महाराज धीराज की उपाधि धारण की? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको इसका आंसर देना भी है। ऑप्शन ए समुद्रगुप्त ने, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त प्रथम ने, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त द्वितीय ने, ऑप्शन डी कुमार गुप्त ने। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इन चारों में से, ये चार राजा यहाँ पर दिए जा रहे हैं, इन चारों में से किसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की है। चलिए अभी इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए और बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात समुद्रगुप्त ने और चंद्रगुप्त प्रथम ने, इन दोनों लोगों ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। दिया जा रहा है केवल एक और दो, अर्थात केवल ऑप्शन ए और बी, समुद्रगुप्त और उनके पिता चंद्रगुप्त प्रथम। जो समुद्रगुप्त थे इनके पिता का नाम था चंद्रगुप्त प्रथम, अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने क्या किया था, गुप्त वंश की स्थापना की थी। ये गुप्त गुप्त वंश के संस्थापक थे, ठीक है। इन दोनों लोगों ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। समुद्रगुप्त के दादा और परदादा का उल्लेख महाराजा के रूप में मिलता है। समुद्रगुप्त की माँ कुमार देवी थी और जो कि लिच्छवगढ़ की थी, ठीक है, ये लिच्छवगढ़ थी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। तो क्वेश्चन नंबर पांचवा आप सभी लोगों के समक्ष है, शक विजेता निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए चंद्रगुप्त द्वितीय को, ऑप्शन बी समुद्रगुप्त को, ऑप्शन सी हर्षवर्धन को और ऑप्शन डी स्कंदगुप्त को। तो जल्दी से इसका आंसर भी हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि शक विजेता किसे कहा जाता है। अगर आप लोगों ने समरी को पढ़ा है तो इसका आंसर आप लोग हमको बहुत ही फटाफट दे सकते हैं। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका आंसर ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात शक विजेता चंद्रगुप्त द्वितीय को कहा जाता है। इसकी व्याख्या को भी देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है व्याख्या को देखना। तो दिया जा रहा है कि चंद्रगुप्त द्वितीय को शक विजेता कहा जाता है। उसने पश्चिम भारत में सैन्य अभियान करके अंतिम शक शासक को परास्त किया था।
इस विजय के उपलक्ष्य में मालवा क्षेत्र में व्यग्र संधि, व्यग्र संघ संधि के चांदी के सिक्के चले थे। ठीक है, व्यग्र, व्यग्र संधि नहीं, यहाँ पर शैली है। ठीक है, व्यग्र, व्याघ्र शैली के चांदी के सिक्के चले थे। ये सिक्के उसी शकों पर विजय के सूचक थे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह को। सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और मैं सभी प्रश्नों को व्याख्या के साथ आपको बता रहा हूं। तो छठा प्रश्न दिया जा रहा है कि खगोल शास्त्री आर्यभट्ट निम्नलिखित में से किसके दरबार में थे? ऑप्शन ए हर्षवर्धन के, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त द्वितीय के, ऑप्शन सी समुद्रगुप्त के, ऑप्शन डी अशोक के। तो इसमें से जो ऑप्शन बी है ये बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। ठीक है, अब इसके विषय में यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी जा रही है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, ये सभी को आना चाहिए। चंद्रगुप्त द्वितीय का दरबार विद्वानों से भरा रहता था। ठीक है, अब कवि कालिदास और खगोल शास्त्री आर्यभट्ट उसी दरबार में थे। ठीक है, ये उन, उस दरबार के कोई हिस्से थे। ठीक है, वहां पर रहते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सभी। तो सातवां प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है कि बाणभट्ट निम्नलिखित में से किसके दरबारी कवि थे? ऑप्शन ए कुमारगुप्त के, ऑप्शन बी स्कंदगुप्त के, ऑप्शन सी विष्णुगुप्त के, ऑप्शन डी हर्षवर्धन के। तो इसका जो कौन सा आंसर सही है जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि जो बाणभट्ट थे ये किसके दरबारी कवि थे। चलिए अब इसका आंसर अब हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। चलिए अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है इसकी पूरी व्याख्या। बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। इन्होंने हर्षवर्धन के जीवनी हर्षचरित लिखी है। ठीक, इन्होंने हर्षवर्धन की जीवनी को लिखा है जो कि हर्षचरित नाम से प्रचलित है, जिससे हर्ष के शासनकाल और वंशावली का पता चलता है। हर्ष ने लगभग 1400 वर्ष पूर्व शासन किया था। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ को। प्रश्न संख्या आठ आप सभी लोगों के समक्ष है। निम्नलिखित में से कौन चीनी तीर्थयात्री हर्ष के काल में भारत आया था? Option A Fahien, option B Hiuen Tsang, option C Megasthenes, option D Dionysia Dionysium. ठीक है, तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इन चारों में से कौन सा कथन सही है। ये जो चार यात्री आपको यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं, इनमें से कौन सा ऐसा चीनी यात्री है जो कि हर्ष के काल में भारत आया था? चलिए अब इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका आंसर बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। और इसके विषय में हम आपको व्याख्या के साथ बता रहे हैं। चीनी तीर्थयात्री जिसका नाम है हुएन सांग, जिसको आप लोग स्वयं तसांग भी कह सकते हैं, हर्ष के काल में भारत आया था और वह काफी समय तक हर्ष के दरबार में भी रहा था। उसने वहां जो कुछ देखा था उसका विस्तृत विवरण भी दिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और थोड़ा सा बड़ा भी आप सभी लोगों के समक्ष दिखाई दे रहा होगा। दिया जा रहा है कि हर्षवर्धन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। तीन कथन दिए जा रहे हैं और आपको ये बताना है कि इन कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन है, हर्ष अपने पिता के सबसे बड़े बेटे नहीं थे। ठीक है, दूसरा कथन है, हर्ष अपने पिता और बड़े भाई की मृत्यु के बाद में मगध के राजा बने थे। इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है, उसने उसके बहनोई कन्नौज के शासक थे और जब बंगाल के शासक ने उन्हें मार डाला तो हर्ष ने कन्नौज को अपने अधीन कर लिया और बंगाल पर आक्रमण कर दिया। तो इन तीनों कथनों में से कौन सा कथन गलत है और कौन से दो कथन सत्य हैं, आपको ये बताना है। आपको आंसर कुछ इस प्रकार से देना है कि मान लीजिए कि अगर नौ का पहला और दूसरा सही है तो आपको ऐसे बताना है कि नाइन का पहला और दूसरा सही है। ठीक है, इसके बाद में यहाँ पर लिख देना सही। ठीक है, और अगर इसमें से नौ का दूसरा गलत है और तीसरा और पहला और तीसरा सही है तो आपको ऐसे बताना है नौ का दूसरा गलत है। ठीक है, गलत। तो आपको कुछ इस प्रकार से आंसर देना है। चलिए अब इसका आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा पहला और तीसरा सत्य है और जो दूसरा है वो गलत है। ठीक, क्या है कि हर्ष अपने पिता के बड़े भाई की मृत्यु के बाद में थाने थानेसर के राजा बने थे। ठीक है, ये यहाँ पर मगध के राजा बताया जा रहा है कि जब हर्ष थे ये अपने पिता और बड़े भाई की मृत्यु के बाद में मगध के राजा बने थे। ये मगध के राजा नहीं बने थे, ये थानेसर के राजा बने थे। ठीक है, तो इन पॉइंटों को, छोटे छोटे पॉइंट इनको याद करते रहिएगा। और यहाँ पर ये जो कथन दिया जा रहा है कि हर्ष अपने पिता के सबसे बड़े बेटे नहीं थे, ये भी गलत है। ठीक है, नहीं ये सही है। ठीक है, सॉरी, यहाँ पर ये सही होगा कथन, ये हर्ष जो है ये अपने पिता के सबसे बड़े बेटे नहीं थे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। आप सभी लोगों के समक्ष है दसवां प्रश्न दिया जा रहा है कि जब नर्मदा नदी के पार नर्मदा नदी को पार कर सम्राट हर्ष ने दक्षिण की ओर बढ़ने की कोशिश की तब किसने उन्हें रोका था? ऑप्शन ए पुलकेशिन प्रथम ने, ऑप्शन बी पुलकेशिन द्वितीय ने, ऑप्शन सी विक्रमादित्य प्रथम ने, ऑप्शन डी विक्रमादित्य द्वितीय ने। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि जब हर्षवर्धन हर्षवर्धन ने कई राज्यों को जीत करके ये आगे बढ़ रहे थे, उन्होंने नर्मदा नदी को पार कर दिया था, ठीक है, तब इनको किसने रोका था? चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका आंसर हम आपको देते हैं। तो इसका आंसर बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात पुलकेशिन द्वितीय ने इनको रोका था। व्याख्या के साथ ये प्रश्न है, मगध और बंगाल को जीत करके जब हर्ष हर्ष को पूर्व में जितनी सफलता मिली थी, ठीक है, मगध है और बंगाल, इन दोनों को जीत करके हर्ष को पूर्व में जितनी सफलता मिली थी उतनी अन्य जगहों पर इनको नहीं मिली थी। और जब ये नर्मदा नदी को पार करके दक्कन की ओर बढ़ने का प्रयास कर रहे थे तब चालुक्य नरेश पुलकेशन द्वितीय ने इनको रोक दिया था, ठीक है, इनको रोक दिया था और फिर इनको वहां से सफलता नहीं मिली थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को, अर्थात ग्यारहवां प्रश्न आप सभी लोगों के समक्ष है। दिया जा रहा है कि पल्लवों की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? Option A Kanchipuram, option B Madurai, option C Aihole, option D Vallabhi. तो जल्दी से इसका आंसर भी हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। चलिए अभी इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात पल्लवों की राजधानी जो थी वो कांचीपुरम थी। ठीक है, पूरे व्याख्या के साथ प्रत्येक प्रश्न को आपको समझाते हुए चल रहा हूं, इसलिए कहीं भी कोई सवाल का तो प्रश्न खड़ा ही नहीं होता। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। ठीक है, कहीं पर भी अगर कंफ्यूजन हो तो आप लोग पूछिएगा। इसमें व्याख्या दी जा रही है कि पल्लवों की राजधानी कांचीपुरम थी। पल्लवों का राज्य कांचीपुरम के आसपास के क्षेत्र से लेकर के कावेरी नदी के डेल्टा तक फैला हुआ था। अर्थात जो पल्लव थे, इनका जो राज्य था ये कहां से कहां तक था? तो पल्लवों का राज्य कांचीपुरम के आसपास के जो क्षेत्र थे वहां पर था और कावेरी नदी के जो डेल्टा था वहां तक फैला था। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। तो बारहवां क्वेश्चन आप सभी लोगों के समक्ष है और इसका आंसर भी आप सभी लोगों के सामने आ चुका है, इसका आंसर देने की आवश्यकता नहीं है। तो प्रश्न पूछा जा रहा है कि ऐहोल निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? ऑप्शन ए सातवाहन की, ऑप्शन बी चालुक्यों की, ऑप्शन सी पल्लवों की और ऑप्शन डी चोल की। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अर्थात ये चालुक्यों की राजधानी थी। पूरी व्याख्या के साथ में पूरा प्रश्न है। तो दिया जा रहा है कि चालुक्यों की जो पहली राजधानी थी वो ऐहोल थी, ठीक है, जो कि एक बहुत ही प्रमुख केंद्र था, ठीक है, ये बहुत ही प्रमुख प्रमुख केंद्र था और धीरे धीरे यह एक धार्मिक केंद्र भी बन गया था। ठीक है, अब जब ये व्यापारिक केंद्र था, पहले कैसा था, एक व्यापारिक केंद्र, और फिर धीरे धीरे ये धार्मिक केंद्र भी बन गया, जहां पर कई मंदिर थे। चालुक्यों का राज्य जो था ये कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बीच में स्थित था। ठीक है, कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के बीच में स्थित था। और क्या था कि यह एक यह क्षेत्र रायचूर दोआब कहलाता था, क्योंकि ये क्या था, ये यहाँ पर एक बहुत ही व्यापारिक जो तो प्रमुख केंद्र था व्यापार का, और साथ ही साथ ये एक बहुत ही आगे बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे धार्मिक केंद्र भी बन गया था। यहाँ पर कई सारे मंदिर थे और ये तुंगभद्रा और कृष्णा इन दोनों नदी के बीच में भी था। ठीक है, अब पुलकेशिन प्रथम के प्रथम के दौरान चालुक्यों की राजधानी जो थी ये बादामी स्थानांतरित की गई थी। पहले क्या थी, ये पहले जो राजधानी थी वो ऐहोल थी और फिर धीरे धीरे ये बढ़ करके ये क्या बदल कर क्या की गई, बादामी इसको स्थानांतरित कर दिया गया था। बादामी को बातासी बातापी के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको इसका आंसर देना है। रवि कीर्ति निम्नलिखित में से किसके दरबारी कवि थे? ऑप्शन ए चंद्रगुप्त द्वितीय के, ऑप्शन बी हर्षवर्धन के, ऑप्शन सी अशोक के और ऑप्शन डी पुलकेशिन द्वितीय के।
तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि जो रवि कीर्ति थे ये निम्नलिखित में से किसके दरबारी कवि थे। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ये किसके दरबारी कवि थे? तो ये पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि थे। ठीक है, तो चलिए अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण होता है व्याख्या को देखना। रविकेशी, रवि कीर्ति जो थे ये पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि थे। अब पुलकेशिन द्वितीय सबसे प्रसिद्ध चालुक्य राजा था। जितने भी चालुक्यों में राजा हुए हैं उनमें जो सबसे प्रसिद्ध था वो था पुलकेशिन द्वितीय। उसके बारे में हमको रवि कीर्ति द्वारा रचित प्रशस्ति से पता चलता है। इसमें उसके चार पीढ़ियों के बारे में बताया गया है, अर्थात जो रवि कीर्ति ने एक प्रशस्ति लिखी है पुलकेशिन द्वितीय के राज्य के विषय में, ठीक है, उनके विषय में, तो उसमें उनके चार पीढ़ियों के विषय में हमको जानकारी मिलती है, अर्थात उनके पिता, उनके पिता और उनके पिता, ठीक है, इतनी पीढ़ियों के विषय में जानकारी मिलती है। और पुलकेशिन द्वितीय जो थे इनको उनके चाचा ने यह राज्य मिला था, अर्थात ये जो राजा बने थे ये अपने पिता के द्वारा राज्य देने पर नहीं बने थे, ये अपने चाचा के द्वारा राज्य देने पर ये मिले थे, ठीक है, इनको अपने चाचा का राज्य मिला था। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका आंसर भी आप सभी लोगों के सामने आ ही चुका है। ठीक है, तो ये प्रश्न पूछा जा रहा है कि दक्षिण भारत में पूर्व मध्यकालीन शासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है, कुछ महत्वपूर्ण शासकीय प्रशासकीय पर अनु, अनुवांशिक होते थे। क्या है कि कुछ महत्वपूर्ण प्रशासकीय पद अनुवांशिक होते थे। और दूसरा कथन है, कभी-कभी एक ही व्यक्ति कई पदों पर कार्य करता था। तीसरा कथन दिया जा रहा है कि प्रशासन की प्राथमिकी, प्राथमिकी इकाइयां इकाई गांव होती थी, अर्थात जो प्रशासन, प्रशासन की जो प्राथमिक इकाइयां होती थी, यहाँ पर प्राथमिक होगा, मिकी नहीं होगा, ठीक है, प्राथमिक इकाइयां गांव होती थी। तो इनमें से तीन ऑप्शन दिए जा रहे हैं, आपको ये बताना है इन तीनों में से कौन से ऑप्शन सही हैं। तो उपरोक्त ये तीनों कथन सही दिए जा रहे हैं, एक दो तीन, ये तीनों कथन सही दिए जा रहे हैं। और दक्षिण भारत में पूर्व मध्यकालीन प्रशासन के कुछ महत्वपूर्ण पद अनुवांशिक बन गए थे तथा कभी-कभी एक ही व्यक्ति कई पदों पर कार्य भी करता था। जैसे कि हरिसेन नाम के एक व्यक्ति हैं जिनका यहाँ पर उदाहरण दिया जा रहा है। हरिसेन अपने पिता की तरह ही महादंडनायक बने थे। पहले इनके पिताजी महादंडनायक थे और इसके बाद में ये बने थे। और साथ ही साथ उसे एक मिनट, और साथ ही साथ में हरिसेन को ही कुमारा मात्य भी बनाया गया था। और साथ ही साथ देखिएगा क्या क्या बने थे ये, पहले तो बने थे ये महादंडनायक और दूसरे भी बनाए गए थे इनको कुमारा नायक, कुमारा मात्य। और साथ ही साथ इनको बनाया गया था संधि विग्रहिता भी बनाया गया था। इनके पास तीन पद थे और ये अनुवांशिक थे, अर्थात इनके पिता के माध्यम से इनको मिले थे। पहले इनके पिता महादंडनायक थे और इसके बाद में ये महादंडनायक बने और इसके बाद में इनको दो पद और मिले। पहला पद था कुमारा मात्य का और दूसरा पद था संधि विग्रहिता का। ठीक है, इसके बाद में हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 को आप सभी लोगों के समक्ष है। दिया जा रहा है कि मुख्य बैंकर नहीं एक मिनट सॉरी, यहाँ पर नगर श्रेष्ठी किसे कहते हैं? ऑप्शन ए मुख्य बैंकर, ऑप्शन बी मुख्य शिल्पकार, ऑप्शन सी ग्राम प्रधान को, ऑप्शन डी लिपिकों के प्रधान को। तो जल्दी से इसका आंसर हमको दीजिएगा कि जो नगर श्रेष्ठी थे वो किसे कहा जाता था। चलिए इसकी व्याख्या और आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका आंसर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात जो नगर श्रेष्ठी है ये मुख्य बैंकर या फिर शहर व्यापारी को कहा जाता था। अब इतने से आप लोग समझ चुके होंगे कि नगर श्रेष्ठी किसे कहा जाता था, या तो मुख्य बैंकर या फिर नगर के व्यापारी को, ठीक है, शहर के व्यापारी को। अब व्यापारी जो है इसके विषय में अगर आपको अधिक जानकारी प्राप्त करनी है तो आप पीछे के चैप्टर्स को देखिएगा, उसमें आपको इसके विषय में अधिक महत्वपूर्ण जानकारियां मिलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सार्थवाह किसे कहते थे? ऑप्शन ए व्यापारियों व्यापारियों के काफिले का नेता, या फिर ऑप्शन बी ग्राम प्रधान को, ऑप्शन सी मुख्य बैंकर को, या फिर ऑप्शन डी शहर व्यापारी को। ये सभी जो पॉइंट हैं, नगर श्रेष्ठी किसे कहते थे, सार्थवाहक किसे कहते थे, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको आप लोग याद कर लीजिएगा। तो इसका आंसर हम आपको देते हैं, इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात सार्थवाहक व्यापारियों के काफिले का नेता जो होता था उसे कहा जाता था सार्थ नेता होता था, ठीक है, जो व्यापारियों के काफिले का नेता होता था उसे कहा जाता था सार्थवाह, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सभी, इसका उत्तर भी आप सभी लोगों के सामने आ चुका है क्योंकि इसमें सही गलत पूछा गया है। तो प्रश्न पूछा जा रहा है कि पूर्व मध्यकालीन सामंतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? और पहला कथन दिया जा रहा है कि इनके इनकी अपनी सेना होती थी, अर्थात जो पूर्व मध्यकालीन सामंत थे इनकी अपनी अलग सेना होती थी तथा आवश्यकता पड़ने पर ये राजा की सहायता करते थे, ठीक है, ये राजा को सहायता देते थे। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है इन्हें कोई नियमित वेतन नहीं दिया जाता था। तीसरा कथन दिया जा रहा है जहां शासक दुर्बल होते थे वहां पर ये स्वतंत्र होने का प्रयास करते थे। अभी जो यहाँ पर आपको अलग सेना वाली एक पॉइंट मिल रहा है, ये क्या होता था कि ये जो अंग्रेजों का शासन आया था तब भी था, ठीक है, तो इसके विषय में आप लोग महत्वपूर्ण जानकारी रखिएगा। अब इसका जो आंसर है वो ये है कि ये तीनों उपरोक्त कथन सही दिए जा रहे हैं, एक दो तीन, तीनों कथन सही है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। पूर्व मध्यकाल में सामंतों के सामंतों को नियमित वेतन नहीं दिया जाता था, ठीक है। अब उसके बदले में क्या होता था, इनमें से कुछ को भूमि दान दिया जाता था और जो भूमि दी गई थी, ठीक है, क्या होता था, कुछ सामंतों को भूमि में भूमि दान में दी जाती थी और जो भूमि से ये लोग कर वसूलते थे, जिससे वे सोना सेना का ख्याल रखते थे, घोड़ों का ख्याल रखते थे और साथ ही साथ वे युद्ध के हथियार भी लेते थे। अर्थात इसकी पूरी व्याख्या आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो सामंत थे उनको वेतन ना दे करके कुछ कर, कुछ जमीन दे दी जाती थी और ये कहा जाता था कि आप इस जमीन से, इस भूमि से कर को वसूलेंगे और उसके माध्यम से आप अपने सेना का ख्याल रखेंगे, आप अपने घोड़ों का देखभाल करेंगे और साथ ही साथ युद्ध के हथियार भी लेंगे, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सभी, 18 का भी उत्तर आप सभी लोगों के समक्ष है। ये कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही बड़े हैं, इनको भी आप लोगों को याद रखना होगा। दक्षिण भारत के राज्य की विभिन्न स्थानीय विभिन्न स्थानीय सभाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन दिया जा रहा है ब्राह्मण भूस्वामियों का संगठन जिसे सभा कहते थे, अर्थात ब्राह्मण भूस्वामियों का संगठन होता था जिसे सभा कहा जाता था। और दूसरा कथन दिया जा रहा है कि जिन क्षेत्रों में भूस्वामी ब्राह्मण नहीं थे वहां उर नामक ग्राम सभा होती थी। ठीक है, तो आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन से कथन सत्य हैं। इसका उत्तर दिया जा रहा है कि पल्लव, एक मिनट, हाँ, इसका उत्तर दिया जा रहा है कि पल्लव अभिलेखों से कई स्थानीय सभाओं की चर्चा मिलती है। इनमें से एक ब्राह्मण भूस्वामी को संगठन था जिसे सभा कहते थे, अर्थात पहला कथन सत्य है। ये सभाएं उप समितियों के जरिए सिंचाई, खेतीबाड़ी से जुड़ी विभिन्न काम, सड़क निर्माण, स्थानीय निर्माण, स्थानीय मंदिर की देखरेख आदि का काम करती थीं। अर्थात जो इसमें ये दिया जा रहा है कि पहला कथन ये बिल्कुल करेक्ट दिया जा रहा है। ठीक है, अब इसके आगे दिया जा रहा है कि जिन क्षेत्रों में भूस्वामी ब्राह्मण नहीं होते थे वहां उर नामक ग्राम सभा के होने की बात कही गई है। ठीक है, अर्थात जो दूसरा कथन दिया रहा है कि जिन क्षेत्रों में भूस्वामी ब्राह्मण नहीं थे वहां पर उर नामक ग्राम सभा होती थी, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। नगरम व्यापारियों के एक संगठन का नाम था। संभवतः इस इन सभाओं पर धनी तथा शक्तिशाली भूस्वामियों और व्यापारियों का नियंत्रण था। इनमें बहुत सी स्थानीय सभाएं शताब्दियों इस शताब्दियों तक काम करती रहीं। अर्थात ये दोनों ही कथन सही दिए जा रहे हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण भी हैं। क्या होता था पहले जो ब्राह्मण भूस्वामी थे, अर्थात जिनके पास काफी सारी भूमि थी, और जो ब्राह्मण थे जो गांव में अमीर थे, ठीक है, वो लोग क्या करते थे, उनका एक संगठन था जो कि सभा कहा जाता था। और ये लोग क्या काम करते थे, ये गांव की जो देख रेख थे उसका काम करते थे, वहाँ की सिंचाई है, खेतीबाड़ी है और सड़क निर्माण है, स्थानीय मंदिर की देख रेख है आदि सारे बहुत सारे काम करते थे। और जहां पर ये ब्राह्मण भूस्वामी नहीं हुआ करते थे वहां पर एक संगठन होता था जो कि उर नाम से प्रसिद्ध था। ठीक है, उर नाम की ग्राम सभा होती थी जो कि सबका काम करती थी, पूरे गांव की देखरेख और सभी काम किया करती थी। इसके बाद में हमको आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो 19वां क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अभिज्ञान शाकुंतलम निम्नलिखित में से किसकी किसका प्रसिद्ध नाटक है? पहला ऑप्शन ए दिया जा रहा है कि हरिसेन का, ऑप्शन बी रवि कीर्ति का, ऑप्शन सी कालिदास का, ऑप्शन डी बाणभट्ट का। तो इन चारों में से किसका प्रसिद्ध नाटक है अभिज्ञान शाकुंतलम? ये आपको याद रखना चाहिए, पूछा जा सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ये कालिदास का था। ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। अभिज्ञान कालिदास का सबसे प्रसिद्ध नाटक जो था वो अभिज्ञान शाकुंतलम था। ठीक है, और दुष्यंत नाम के एक राजा का शाकुंतला, एक मिनट, दुष्यंत का दुष्यंत नामक एक राजा और शकुंतला नाम की एक युवती की प्रेम कहानी है ये। अर्थात जो ये अभिज्ञान शाकुंतलम है, इसमें एक प्रेम कहानी का वर्णन दिया गया है, जिसमें एक दुष्यंत नाम का राजा है और एक शकुंतला शकुंतला नाम की एक युवती, इन दोनों के प्रेम के विषय में बताया गया है। और ये रचना किसकी है? तो ये कालिदास की एक प्रसिद्ध नाटक है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न 18 आप सभी लोगों के समक्ष है। ठीक है, तो आपको इसका आंसर देना होगा। ठीक है, तो पूछा जा रहा है कि कालिदास के नाटकों की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। अर्थात इन दोनों कथनों में से आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन सा कथन गलत है। ऑप्शन ए, कालिदास अपने नाटकों में राज दरबार के जीवन चित्रण के लिए प्रसिद्ध हैं। ठीक है, इसके बाद में ऑप्शन दूसरा दिया जा रहा है कि अर्थात जो दूसरा कथन है वो दिया जा रहा है कालिदास के नाटकों की रोचक विशेषता यह है कि इन नाटकों में राजा और अधिकांश ब्राह्मणों को प्राकृतिक बोलते हुए, जबकि लोगों और महिलाओं को संस्कृत बोलते हुए दिखाया गया है। अर्थात क्या था कि वहां के जो नाटक थे, कालिदास ने जो भी नाटक लिखे थे उसमें जो राजा थे और जो अधिकांश ब्राह्मण थे वो प्राकृतिक भाषा बोलते थे और जो प्राकृत भाषा बोलते थे, और जो महिलाएं थी वहां की और जो गरीब लोग थे, जो जनता थी, वो संस्कृत बोलती थी, ये बताया जा रहा है। तो आपको बताना इन दोनों में से कौन सा कथन गलत है। संभवतः आप सभी लोगों को पता चल गया होगा कि जो दूसरा वाला कथन है ये वाला गलत है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, उसके व्याख्या को भी देख लेते हैं। व्याख्या में दिया जा रहा है कि कथन एक सही है परंतु कथन दो गलत है। कालिदास अपने नाटकों में राज दरबार के जीवन चित्रण के लिए प्रसिद्ध थे। इन नाटकों में एक रोचक बात यह थी कि राजा और अधिकांश ब्राह्मणों को संस्कृत बोलते हुए दिखाया गया है, जबकि अन्य लोग तथा जो महिलाएं हैं ये प्राकृतिक बोलते हुए प्राकृत बोलते हुए दिखाए गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सभी, ये प्रश्न आपको याद रखना चाहिए। ठीक है, और खास करके तो आप लोग अगर UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो, तो जरूर ही। इस्लाम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पर तीन कथन दिए जा रहे हैं, आपको ये बताना है कि तीनों में से कौन से कथन असत्य है। एक मिनट देख लें, चार तो नहीं है, नहीं है। ठीक है, तो आप आंसर तो आप लोगों ने देख ही लिया है, चलिए आप खोल देते हैं पूरा। तो पूछा जा रहा है कि पहला कथन दिया जा रहा है कि पैगंबर मोहम्मद ने भारत में इस्लाम नामक नए धर्म की शुरुआत की थी। दूसरा कथन है अगले सौ सालों के दौरान इस्लाम उत्तर अफ्रीका, स्पेन, इराक और भारत में फैल गया था। ठीक है, इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है कि अरब नाविक जो इस उपमहाद्वीप की तटीय बस्तियों से पहले से परिचित थे, अब अपना अब अपने साथ में नए धर्म को भी ले आए थे। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन गलत है, जो कि आप सभी लोग देख चुके हैं कि पहला कथन जो ये वाला गलत दिया जा रहा है। ठीक है, कथन एक गलत है परंतु जो कथन दो और तीन है ये दोनों कथन सही है। पैगंबर मोहम्मद द्वारा इस्लाम नामक नए धर्म की शुरुआत अरब में की गई थी। ये अरब में नामक इसकी शुरुआत की गई थी और ये आज से 1400 वर्ष पूर्व इसकी शुरुआत की गई थी, जो 100 सालों के 100 सालों के दौरान उत्तर अफ्रीका, स्पेन, ईरान और भारत में फैल गया था। अरब व्यापारी तथा नाविक ने, नाविक जो थे और जो अरब व्यापारी थे, ठीक है, इन लोगों ने भारत और यूरोप के बीच समुद्री व्यापार बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अतः वे इस उपमहाद्वीप के तटीय बस्तियों से पहले से परिचित थे। अब भाई कोई व्यक्ति अगर कहीं पर बार बार जाता रहेगा व्यापार के लिए तो वहां पर तो परिचित हो ही जाएगा, ठीक है। अब इस आवागमन के क्रम में अपने साथ साथ नए धर्म को भी ले आए थे। कौन लोग? जो तटीय नाविक थे, जो व्यापारी थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के इस चैप्टर को यहीं पर खत्म करते हैं। कुछ दो पॉइंट और दिए जा रहे हैं, कुछ तिथियां हैं, ठीक है, इनको आप लोग और याद कर लीजिएगा। पहली तिथि दी जा रही है कि गुप्त वंश की शुरुआत कब से हुई थी? ये हुई थी 1700 वर्ष पहले। इसके बाद में हर्षवर्धन का शासनकाल कब हुआ था? ये 1400 साल पहले हुआ था, ठीक है। तो और एक पॉइंट और, ये बात भी आप लोग याद रखिएगा कि जो यहाँ पर इस्लाम धर्म की जो शुरुआत हुई थी, इसकी जो स्थापना हुई थी वो आज से 1400 वर्ष पूर्व हुई थी, ठीक है। ये तीन मुख्य बिंदु हैं, इनको आप लोग याद रखिएगा। और अब आप लोगों को मुख्य सूचना ये दे दें कि हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC की तैयारी स्टार्टिंग से एक proper way में कराई जा रही है, जिसमें हम आपको सबसे पहले NCERT को पढ़ा रहे हैं और नोट्स भी दिए जा रहे हैं। तो जिन लोगों को नोट्स चाहिए वो लोग हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके नोट्स ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर ये दिया गया है 8577885934, आप लोग इस पर मैसेज करके हमसे नोट्स को ले सकते हैं, ठीक है। तो नोट्स के लिए मिनिमम प्राइस है, तो जो लोग नोट्स लेना चाहते हैं वो लोग मिनिमम उसको पेमेंट करना होगा, तो वही लोग मैसेज करें जो लोग इसको पे कर सकते हैं पैसे, ठीक है। तो चलिए आज के इस चैप्टर को यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके बाद में चैप्टर 12 और रह गया है, फिर स्टार्ट की जाएगी ज्योग्राफी को, ठीक है। तो चलिए शुरू, जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।